Underworld की दुनिया में बहुत कुछ बदला, लेकिन एक चीज साठ के दशक से लेकर आज तक कॉमन है कि don से गद्दारी करने वाले को सजा सिर्फ मौत मिलेगी। दाऊद ने तो ना जाने अपने कितने ही शूटर को सिर्फ और सिर्फ इसलिए मरवा दिया क्योंकि उसने don की मुखबिरी कर दी थी। और ये तो तब की बात है ना जब mumbai में underworld था और बहुत अपने चरम पर था। आज के वक्त में भी लॉरेंस जैसे गैंगस्टर अपने दुश्मनों और गद्दारी करने वाले को जिंदा नहीं छोड़ते हैं। तो जरा सोचिए, Chhota Rajan अपने साथ गद्दारी करने वालों का क्या हश्र करता होगा। वो Chhota Rajan जिसमें दाऊद जैसे don को चैलेंज करने की हिम्मत थी, जिसने एक बार नहीं कई बार दाऊद पर जानलेवा हमला भी किया। सोचिए जब उसी Chhota Rajan को यह पता लगा होगा कि दाऊद ने उस पर जो हमला कराया था उसके पीछे उसके अपने ही खास आदमी Vinod Shetty का हाथ था, तो उसने उसका क्या हाल किया होगा। वही Chhota Rajan जो आज भी भारत के जेल में बंद है, लेकिन देश और अपने दुश्मन Dawood Ibrahim को जान से मारने की कोशिश करता ही रहता है। अब ये तो सबको पता है ही कि भारत के ये दो don जो हैं, ऐसे don रहे जिनके बीच की राइवलरी इंटरनेशनल लेवल पर भी चला। वो इसलिए क्योंकि Chhota Rajan कभी Dawood Ibrahim का सबसे करीबी मेंबर था, एकदम उसके भाई की तरह। लेकिन दाऊद ने जिस तरह धमाका करके भारत पर हमला किया, उसके बाद से Chhota Rajan ने उससे अपनी राहें अलग कर ली और उसके सामने एक हिंदू don बनकर खड़ा हो गया। और बाद में दाऊद उसे जान से मारने के लिए अपने उसी खास मेंबर Chhota Rajan को जान से मारने की तमाम कोशिश करता है। तो ये कहानी राजन गिरोह के उसी इंसान की है जिससे मिलकर दाऊद ने Chhota Rajan को मारने का प्लान बनाया था। दाऊद तो पाकिस्तान में छिपा था, इधर भारत में अब Chhota Rajan का ही राज चल रहा था, जो भारत और खास करके mumbai में दाऊद के गुर्गों के लिए बहुत बड़ा खतरा बन रहा था Chhota Rajan, क्योंकि वो डी कंपनी का पुराना राजदार था, उसे सब पता था कि वो कैसे काम करते हैं। इसलिए दाऊद अब उसे रास्ते से हटाना चाहता था। दाऊद की भी यही पहचान थी कि वो अपने दुश्मनों को नहीं छोड़ता था। जब तक दोस्ती है लोग सलामत है, जब दुश्मनी हुई तो वो खत्म हो जाएंगे। फिर जब राजन से दुश्मनी उसकी हुई, Chhota Rajan से, तो ये यहाँ भी गैंग वार का सिलसिला शुरू हो जाता है। खास करके जो दाऊद का दाहिना हाथ बना छोटा शकील, वो भी Chhota Rajan को जान से मरवा देना चाहता था, क्योंकि Chhota Rajan के हटने के बाद ही तो उसे वो जगह मिली थी डी कंपनी में जो पहले Chhota Rajan की थी।
तो अब सवाल ये था कि दाऊद Chhota Rajan को मारना तो चाहता था, लेकिन उसे मारा कैसे जाए, क्योंकि वो कहाँ छुपा है इसका पता तो डी कंपनी में भी किसी को नहीं था। ऐसे में डी कंपनी ने अपना जाल फैलाया और उसमें Chhota Rajan के किसी खास आदमी को फंसाने की चाल चली, जिससे राजन का पता मिल जाए और उसे जान से मारा जा सके। फिर क्या, दाऊद ने जाल फैलाया तो किसी न किसी को फंसना ही था उसमें। ऐसा ही होता है और साल दो हज़ार में Chhota Rajan पर Bangkok में हमला भी हो जाता है, उसके घर पे ही जहां वो रहता था। इस हमले में उसके आदमी भी मारे जाते हैं, लेकिन किसी भी तरह बाल बाल Chhota Rajan की जान बच जाती है। अब Chhota Rajan जिंदा बच गया था तो वो पलट के अपने दुश्मन पर हमला करता ही, दाऊद पे हमला करता ही, आज तक भी वो हमला करने की कोशिश करता ही रहता है। दाऊद को मारने की अनगिनत कोशिश उसने की, लेकिन उस समय बड़ा सवाल ये था कि आखिर उसका पता Dawood Ibrahim के पास कैसे पहुंचा। आखिर कौन है उसके ही गैंग के अंदर वो गद्दार जो उसके दुश्मन Dawood Ibrahim के साथ मिला हुआ है। तो आगे जब Chhota Rajan ये पता लगाने की कोशिश करता है तो शक की सुई Vinod Shetty पर जाकर रुकी, क्योंकि शेट्टी पहले राजन से मिलने के लिए Bangkok आया था। उसके बाद वो दाऊद के खास आदमी शरद शेट्टी से मिलने के लिए दुबई गया। अब देखिए, ये जो Vinod Shetty होता है ना, ये राजन का, Chhota Rajan का बहुत ही करीबी और भरोसेमंद साथी माना जाता था। दोनों के बीच में पुरानी दोस्ती भी थी। शेट्टी और राजन मिलकर कई सालों तक कई काले गोरख धंधे भी करते हैं साथ में ही जुर्म की दुनिया में। इसलिए राजन को ये बिलीव ही नहीं हो रहा था कि उसके साथ Vinod Shetty गद्दारी भी कर सकता है। लेकिन दूसरी तरफ दाऊद से उसके जो कनेक्शन की खबर उसे मिल रही थी, वो बार बार उसे शक करने पे मजबूर कर रहा था। Chhota Rajan का शक जो है Vinod Shetty पर वो गहराता ही चला जाता है आ, कि हो ना हो ये विनोद ही है जो उसके जानकारी है वो दुश्मनों तक पहुंचाई है। फिर आगे एक साधु शेट्टी नाम का गैंगस्टर भी Chhota Rajan को विनोद के खिलाफ भड़काता है। साधु बताता है Chhota Rajan को कि विनोद mumbai और ठाणे के होटल मालिकों से जबरन वसूली करने लगा है, मतलब वो अब Chhota Rajan के खिलाफ जा रहा है। साधु शेट्टी की इस भड़काऊ शिकायत ने राजन को और भी भड़का दिया। ये सब कुछ जानकर राजन का गुस्सा अपने चरम पे था। इस गद्दारी ने राजन को अंदर से तोड़ दिया, लेकिन उसने बदला लेने की ठानी कि जिस दोस्त ने गद्दारी की है उसे अब उसके गद्दारी की सजा मिलेगी। Chhota Rajan अब चाहता था कि Vinod Shetty के खात्मे से सभी तक एक मैसेज पहुंचे कि राजन से गद्दारी करने वालों का क्या हश्र होता है। फिर राजन ने अपने सबसे भरोसेमंद आदमी संतोष शेट्टी और उसके अन्य साथी डी के राव को बुलाया और इस हत्या की प्लानिंग पे काम शुरू कर दिया, जिसमें साधु शेट्टी और जग्गू शेट्टी भी शामिल थे।
उन्होंने तय किया कि Vinod Shetty को एक ऐसी जगह बुलाया जाएगा जहां वो निश्चिंत हो, उसे कोई शक ना हो और उसके हत्या को अंजाम दिया जा सके। लेकिन विनोद को बिना शक में डाले कैसे मारा जाए, इस पर सभी लोग सोच रहे थे। फिर राजन और संतोष ने तय किया कि Vinod Shetty को एक बार में बुलाया जाएगा जहां वो आराम से बैठेगा। इस दौरान उसे शराब पिलाई जाएगी और मौके का फायदा उठाकर उसे मारा जाएगा। हालांकि कहते हैं कि विनोद को भी एहसास हो गया था कि राजन के साथ जो उसने विश्वासघात किया है उसके बाद उसे छोड़ा नहीं जाएगा, लेकिन मारने कौन आएगा, कब आएगा, ये उसे कुछ पता नहीं था। कहते तो ये भी है कि उसे ये भी नहीं पता था कि Chhota Rajan को सब कुछ पता चल गया है कि गद्दार यही है और उसे मारने की प्लानिंग भी शुरू होगी, इसका कुछ पता नहीं होता है Vinod Shetty को भी। इसी बीच Vinod Shetty को पैसे के लेन देन का काम सौंपने के बहाने पनवेल के एक बार में बुलाया जाता है। प्लानिंग के तहत वो पहुंच भी जाता है क्योंकि Chhota Rajan का काम करना था। उस बार में विनोद को हर तरह से ये महसूस करवाया जाता है कि यहाँ उसे कोई खतरा नहीं है, वो बस एक डील को पूरा करने के लिए यहाँ आया है। वहाँ पैसों के लेन देन की बात होती है। इसी बीच में संतोष शेट्टी और उसके साथी जो होते हैं वो भी पहले से वहाँ पहुंचे होते हैं, जहां बातों ही बातों में उलझाकर Vinod Shetty को भारी मात्रा में शराब पिलाई जाती है, उसे एकदम पूरा टल्ली कर दिया जाता है। फिर जैसे ही विनोद पूरी तरह से नशे में आ गया, उसे होश नहीं था, तब राजन के आदमियों ने उसे बाहर से बाहर निकलने को कहा कि ये जो डील है ये अब आगे जाके कहीं और पूरा होगा, हमारी गाड़ी के पीछे पीछे आओ। Vinod Shetty भी Chhota Rajan के आदमी के गाड़ी के पीछे अपने गाड़ी से चल देता है अपने आदमियों के साथ। इसी बीच जब वो बाहर से थोड़ा आगे निकल जाते हैं एक सुनसान जगह पर, जहां Chhota Rajan के गुर्गे पहले से ही तैयार खड़े होते हैं। फिर पनवेल के उस सुनसान सड़क पर गाड़ी रुकती है, Vinod Shetty को गोलियों से छलनी करके मार दिया जाता है। इस हत्या में सिर्फ विनोद ही नहीं, उसके दो और साथी भी मारे जाते हैं। इस हत्या के बाद पूरा underworld हिल गया। सबको पता चल गया कि उसे उसके गद्दारी की सजा मिली है। लेकिन ये बात अंदर ही अंदर चल रही थी और जिनको मैसेज मिलना था underworld में, उन्हें तो पता चल गया कि यह हत्या क्यों हुई, कैसे हुई, लेकिन पुलिस को सालों साल तक इस बात की खबर नहीं मिलती है कि आखिर इस हत्याकांड के पीछे कौन है, कैसे मारा गया, क्यों मारा गया। ये एक ऐसा बड़ा मामला बन गया था जिसका पुलिस के पास कोई सुराग नहीं था, बस रहस्य बन गया था। इस पूरे मामले के चौदह साल बाद, यानी लगभग आप समझ लीजिए चौदह दो हज़ार चौदह या पंद्रह में एक आरोपी जब पकड़ा जाता है जो इस केस से लिंक्ड होता है, तब जाके इस हत्याकांड की परतें खुली और पब्लिक डोमेन में आया कि राजन ने अपने बदले को पूरा करने के लिए Vinod Shetty को मौत के घाट उतारा था।
उसने न सिर्फ अपना बदला लिया बल्कि गद्दारों को ये सबक भी सिखा दिया कि अंडरवर्ल्ड में अगर Chhota Rajan से कोई दुश्मनी लेता है या उससे गद्दारी करता है तो उसका क्या हाल होगा। कहते हैं इस हत्या के बाद Chhota Rajan का जो पकड़ है वो अंडरवर्ल्ड में और भी ज़्यादा बढ़ जाता है, जहां उससे खिलाफत करने की हिम्मत किसी में भी नहीं होती है। बाकी आपने इससे पहले दाऊद इब्राहिम के बदले की कहानी भी खूब सुनी है, लॉरेंस बिश्नोई के बदले की कहानी भी सुनी है और आज Chhota Rajan के बदले की भी एक कहानी आपने सुन ली। बाकी आपको क्या लगता है, क्या इन गैंगस्टर don का बदला लेने के नाम पर किसी को भी मार देना सही है या गलत है? कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ इस कहानी को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए। मैं पंचम प्रकाश आपसे मिलता रहूंगा किसी और सफ़र में, किसी और क्राइम की कहानी के साथ, किसी और don की कहानी के साथ। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।